सेक्शन 23 इस चैप्टर के अंदर टोटल कितने सेक्शन से? 22 से 27, 22 कर चुके हैं, 27 कर चुके हैं, 23 का बेसिक देखा, अब 23 को पूरा डिटेल अभी खत्म कर देंगे, उसके बाद 24 रह जाएगा और 25 26 तो 5 मिनट का काम है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। सर यहां पे ये बताता है हमें एनुअल वैल्यू, एनुअल वैल्यू कैसे निकालोगे उसकी बातें बताएगा। सर यहां पे डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन है, सिचुएशन बोलो तो पहले समझिएगा कितने सिचुएशन है, सारे सिचुएशन मैं रफली लिख देता हूं। सिचुएशन नंबर 1, आपका हाउस हो सकता है लेट आउट हो for full year, let out हो फॉर फुल ईयर, तब क्या होगा? मैं हर किसी के नीचे ही करवाता जाऊंगा एग्जाम्पल के साथ। सर सिचुएशन नंबर 2, ऐसा भी पॉसिबल है कि आपका हाउस सेल्फ ऑक्यूपाइड हो। सेल्फ ऑक्यूपाइड का मतलब आप खुद ही रह रहे हो, तो क्या होगा, तब कैसे कैलकुलेशन होगा? सर हम खुद भी रहेंगे, किराए पे नहीं देंगे तब भी निकालना है। जी हाँ, तब भी house property हमें निकालना पड़ता है। अब आपका house property जो आपका घर है वेकेंट हो, सर वेकेंट का मतलब आपका खाली हो, पूरे साल आपने सोचा किराएदार आएगा आएगा, लेकिन आए नहीं, लॉकडाउन में पता ही है कई लोगों का साल साल भर पूरा घर खाली रहा है, तो वेकेंट हो तब कैसे कैलकुलेशन को हम हैंडल करेंगे? ऐसा हो सकता है कि आपका हाउस, आपका हाउस पॉसिबल है, थोड़ा इधर लिखते हैं, partly let out and partly self occupied.
On the basis of time. इसका मतलब सर, इसका कहने का मतलब क्या है, आपका घर कुछ समय तक आपका किराए पे था और कुछ समय पे आप खुद रह रहे हो। जैसे कुछ लोग क्या करते हैं कि एक घर ले रखा है, जब कहीं घूमने के लिए आते हैं तो बोलते हैं भैया खाली कर दो, दो महीने हम रहेंगे फिर चले जाएँगे, फिर दोबारा किराए पे रह लेना। यानी कुछ समय हम रहे और कुछ समय किराएदार पे। तो दोनों कॉन्सेप्ट आ गया, सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला भी और लेट आउट वाला भी। लेकिन किस बेसिस पे आपका, टाइम बेसिस पे, तीन महीने चार महीने इस तरीके से, आठ महीने आठ महीने और फिर चार महीने, कुछ इस तरीके से होगा। सबके एग्जाम्पल लेंगे, सबका प्रैक्टिकल एक एक क्वेश्चन करके देखने वाले हैं, ऐसा नहीं कि अभी खत्म होगा। सर हो सकता है आपका व्हेन आपका हाउस पार्टली लेट आउट हो और पार्टली सेल्फ ऑक्यूपाइड हो। सर ऐसा पॉसिबल, ये तो दोनों सेम हो गया। लेकिन सर यहां पे रहेगा ऑन द बेसिस ऑफ, यहां पे रहेगा on the basis of area. ऐसा होता है कई बार कि आपका घर है, आपने थोड़ा सा एरिया में आप खुद रह रहे हो, कुछ एरिया आपने बोला इतने एरिया को किराए पे, जैसे पीजी वगैरह में ज़्यादा होता है। एक स्टूडेंट है, घर है, तो उसने क्या करा, भैया पूरा है चार कमरे का सेट है उसका, तो बोला चार कमरे क्या करेंगे, कुछ पैसे ही आ जाएंगे, एक कमरा उसने किसी और को, पूरे साल आप भी रह रहे हो, पूरे साल किराएदार भी रह रहा है, लेकिन आपका घर एक ही है, तो इसका मतलब आपका घर एरिया बेसिस पे किराए पे दिया गया है। सेल्फ ऑक्यूपाइड भी है, लेट आउट भी है, लेकिन किस बेसिस पे, एरिया बेसिस पे। यानी partly self occupied, partly let out on the basis of area. इन दोनों में सर फर्क है, ये टाइम बेसिस पे है, पांच कमरे हैं तो मैं दो महीने रहता हूँ पांचों कमरे में, और किराएदार पांचों कमरे में रहते हैं बाकी के दस महीने। यहाँ पे ये है, यहाँ पे थोड़ा सा फर्क है। एक और भी बात है, हम पूरे को इसी चार्ट में कवर कर लेंगे। जिसको विजुअल नहीं है बिल्कुल डेफिनेटली मैं लास्ट में सारा विजुअल करवाऊंगा, एक एक पॉइंट। सर और क्या भी हो सकता है क्या, लास्ट सिचुएशन है।
वैसे दो सिचुएशन है, लेकिन एक ही कर लेते हैं पहले। आपके पास मोर देन टू हाउस हो, यानी आपके पास ढेर सारा घर है या more than two house self occupied हो, यानी देख लो गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि सर आप एक से ज्यादा घर नहीं रखना आपने, अगर एक से ज्यादा घर है तो हम वो खाली है, हम मान लेंगे वो किराए पे है और हमारे रूल के हिसाब से उस पर टैक्स तो देना ही देना पड़ेगा। यानी हर किसी व्यक्ति के लिए एक घर को रिस्ट्रिक्ट किया गया है। तो ये डिफरेंट केसेस है सर, कितने केसेस है चलिए एक बार मैं दिखा दूं आपको कितने केसेस हैं। अगर हम सारी केसेस को एक बार डिस्प्ले करें तो case number one, case number two, case number three, case number four, case number five और केस नंबर सिक्स, छह डिफरेंट सिचुएशन। अब जिन बच्चों को विजुअल में जब कभी भी दिक्कत हो मुझे बोल सकते हैं, मैं फटाफट से उसको फिर थोड़ा सा साइज बड़ा कर दूंगा जिससे कि उनको दिक्कत ना हो। ठीक है, क्लियर। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत बताइए? हर किसी को क्लियर दिख रहा है? जो बच्चे लाइव में हैं, जितने बच्चे भी लाइव में हैं सभी को क्लियर दिख रहा है। यहाँ पे कह रहे हैं बच्चे सर लास्ट सेमेस्टर में एमसी नहीं, एमसीक्यू आएगा, इसमें भी आएगा एमसीक्यू, पर पूरा थ्योरी मैं बता रहा हूँ और उसके अंदर कवर्ड होगा वो सारी चीजें। लास्ट केस देखिए, अभी बच्चे मैंने बोला क्या सिर्फ आपको ये देखना है आपको दिख रहा है प्रॉपर या नहीं दिख रहा, किसमें क्या होगा नहीं होगा अभी मैंने कुछ नहीं समझाया। अभी एक एक एग्जाम्पल लिखूंगा और उसके सॉल्यूशन नीचे कर करके दिखाता रहूंगा मैं। ठीक है, चलिए सर अब एग्जाम्पल लिखना मैं चालू करता हूं। पहला एग्जाम्पल मैं लेता हूं इसके लिए सर, एग्जाम्पल मान लेते हैं म्युनिसिपल वैल्यू, म्युनिसिपल वैल्यू एक lakh and fair rent दो लाख, स्टैंडर्ड रेंट मान लो एक लाख पचास हजार और एक्चुअल रेंट मैं ए आर लिख रहा हूं, एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट है हमारा बारह हजार रुपए per month. Sir municipal tax thirty percent, thirty percent ज़्यादा हो जाएगा, इतना तो होता भी नहीं है, टेन परसेंट, ठीक है। Calculate, calculate taxable house property income. Sir एक ही एग्जाम्पल मैं सारे सवाल में लूँगा, उसके नीचे नीचे लिखता जाऊँगा, चिंता नहीं करना है बिल्कुल। सॉल्यूशन देखिए इसका सर, अगर मेरे पास यहाँ जगह नहीं होगा, पिछले पेज पे मैंने केस बताया, केस के हिसाब से लेके चलूँगा। ये हमारा सवाल है सर, इसका सॉल्यूशन आंसर देखिए मैं करने जा रहा हूं, इसका आंसर कहाँ करें, इसके नीचे कर दें क्योंकि बाद में पीडीएफ तो देना है। चलिए सर आंसर, सिचुएशन क्या है आप एक बार पढ़िए। सिचुएशन कहता है कि आपका घर पूरे साल क्या रहा है, लेट आउट, किराए पे। तो जब किराए पे रहा है तो नॉर्मल जो भी हमने अभी तक एग्जाम्पल देखे हैं या जो भी एग्जाम्पल हमने किए हैं वो नॉर्मली था हमारा सारा, तो उसी के बेसिस पे करना है। चलिए हर किसी को विजुअल होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं। आप देखिए यहाँ पे हालाँकि कंपेयर कर सकते हैं आप, तो मैं सीधा यहाँ पे लिखना पसंद करूँगा डायरेक्टली जीएवी, क्योंकि स्पेस की कमी है और आप अच्छे से जानते हैं आप जीएवी निकाल पाएँगे सीधा। अगर जीएवी नहीं निकाल पा रहे तो मैं साइड में बता देता हूँ, पहले चेक करेंगे, मैंने इसलिए अमाउंट सीधा रखा है। ये आ जाएगा दो लाख। अब जो भी आंसर आएगा उसमें से देखेंगे लोअर, तो डेढ़ लाख। अब इसका आ जाएगा एक लाख, क्योंकि हर महीने का किराया है, तो इन दोनों में से अगेन जब चेक करेंगे तो हायर आएगा, तो जीएवी आ गया एक लाख चौवालीस हज़ार। हालाँकि मैंने बहुत स्पीड में किया है तो किसी बच्चे को दिक्कत है, एक पचास, डेढ़ लाख आएगा, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख। किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो आप बता सकते हैं, ये वर्किंग नोट में मैं साइड में कर दूँ, कोई बात नहीं, मैं आगे कर दूँगा। चलिए मैं यहाँ वर्किंग नोट अगर करना चाहूँ तो मैं कर देता हूँ, इसी सवाल के लिए वर्किंग नोट है। सर क्या है हमारा, एमवी एक लाख, फेयर रेंट दो लाख, हायर ले लो, फेयर रेंट नंबर वन दो लाख, स्टैंडर्ड रेंट एक लाख पचास हजार, लोअर ले लो, ई आर आ गया एक पचास, कंपेयर कर लो किससे, ए ट्रिपल आर से, दैट इज ट्वेल्व थाउजेंड और इंटू में ट्वेल्व आ जाएगा एक लाख चौवालीस हजार, जो कि आ गया हमारा इन दोनों में से हायर लेंगे जो आ गया जीएबी। बताइए जीएबी की हर किसी को समझ में आया, यहां तक किसी को दिक्कत? अब सर जीएबी में से माइनस करेंगे म्युनिसिपल टैक्स, लेस करिए म्युनिसिपल टैक्स। म्युनिसिपल टैक्स कहता है दस प्रतिशत है, म्युनिसिपल कहता है दस परसेंट, तो सर दस परसेंट किसका लेंगे, एमवी का, दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड। इसको माइनस करेंगे तो सवाल में आएगा एनएवी, एनएवी क्या आएगा एक लाख तीस हजार। मैंने बोला टैक्सेबल house property इनकम निकाली है, अब माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर, अच्छा मैंने बीस क्यों लिख दिया, अब आएगा ट्वेंटी फोर ए। सर सवाल में ट्वेंटी फोर ए तीस परसेंट है, अभी के लिए तीस परसेंट मान लीजिए, बाकी जब मैं ट्वेंटी फोर सेक्शन पे आऊंगा तो एक एक सेक्शन जब एक्सप्लेन करूंगा तो बता दूंगा ये ट्वेंटी फोर ए क्यों होता है। और वैसे भी लास्ट क्लास में मैंने थोड़ा हिंट दे दिया था ट्वेंटी फोर ए होता किस लिए है। तीस परसेंट किसका, एक चालीस का, दैट इज आपका बयालीस हजार रुपये। माइनस कर दीजिए तो क्या आ जाएगा नाइन्टी एट थाउजेंड। तो सर आपका पहले केस का आंसर आ गया। आप देखोगे पहले केस में तो आपको पता भी नहीं चलेगा करना क्या है, पहले केस में तो बहुत नॉर्मली रहेगा और नॉर्मली सॉल्व भी हो गया। बताइए कोई दिक्कत? केस नंबर वन समझ में आ गया। सवाल नंबर टू पे चलें, केस नंबर टू, चलिए सर चलते हैं केस नंबर टू। तो मैं सवाल नंबर टू यहाँ लिख रहा हूँ, केसेस यहाँ बनाए हुए, बाकी पीछे पेज पे चले जाएंगे हम। सवाल नंबर टू ये आ गया आपके सामने सवाल नंबर टू। थोड़ा चेंजेस करूंगा, थोड़ा सा चेंजेस कर देता हूं। केस नंबर आपको समझ में आ जाएगा सर, केस नंबर वन ये वाला है, टू जो दिया है वो इसके लिए कर रहा हूं। टू क्या कहता है, सेल्फ ऑक्यूपाइड। क्या कर रहे हो सर आप, सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हो। सवाल पूरा यही आया एग्जाम के अंदर, कुछ चेंजेस नहीं है। सेल्फ ऑक्यूपाइड हमेशा याद रखना, सेल्फ ऑक्यूपाइड का मतलब हम रह रहे हैं घर में। जब हम घर में रह रहे हैं तो किराए का सवाल होता ही नहीं है, तो सरकार को किराया देना ही नहीं है। म्युनिसिपल टैक्स वाला बोल दे भैया इसका रेंट इतना होना चाहिए, मैंने ठीक है मान लिया। पड़ोसी बोल दे इसका रेंट मान लिया, कोर्ट बोलता है इसका रेंट इतना मान लिया। अब मैं बोल रहा हूँ भाई मैं रह रहा हूँ तो तुम सबकी बातें तो झूठी हो गई, क्योंकि इसमें किराएदार तो है ही नहीं, मैं ही ऑनर हूँ और मैं ही रह रहा हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में मैं कुछ नोट भी लिख देता हूँ, डायरेक्ट आंसर आता है सर, डायरेक्ट आंसर ऐसे सिचुएशन में हम स्टार्ट करते हैं एनएवी से। हमेशा ऐसे सिचुएशन में एनएवी आएगा जीरो, एनएवी हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा, और कोई कैलकुलेशन यहाँ नहीं बैठता। अगर मैं इसी को फॉर्मेट में करके दिखा दूं, अगर इसी को फॉर्मेट में करके दिखा दूं, 24 बी इंटरेस्ट वाला, अरे इंटरेस्ट वाला अभी नहीं सिखाया, नहीं बात कर रहे, अभी बाद में बात करेंगे। इंटरेस्ट वाले का कोई कहानी नहीं है, इंटरेस्ट वाले की मैं बात ही नहीं कर रहा, सिखाया ही नहीं है अभी तो। अभी तो 23 चल रहा है, तो 24 का सवाल ना पूछे अभी आप, अभी तो 23 सिखा रहे हैं आपको। चलिए सर, कुछ बच्चों का हो सकता है कॉलेज में इंटरनल हो और इंटरेस्ट वाला टॉपिक सीखना हो तो उनके मैं आ, डाल दूंगा उसका जो कि इंटरेस्ट वाला टॉपिक है मैं पहले उसके अंदर डाल दूंगा, करा हुआ रिकॉर्डेड है, आप देख के समझ सकते हो। बाकी मैं यहाँ कराऊंगा ही कराऊंगा, मैं यहाँ तो सर कराऊंगा किसी हालत में। चलिए सर, ऐसे सिचुएशन जब सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला केस हो तो हमेशा याद रखना आपको सीधा स्टार्ट करना है एन ए वी से। सर आपको फेयर रेंट पता है, सर म्युनिसिपल टैक्स का भी कुछ नहीं होगा, नहीं माइनस किया जाएगा। सर म्युनिसिपल टैक्स क्यों नहीं माइनस करने दिया जा रहा? माइनस करने देते तो हमारा इनकम नेगेटिव आता, हमें फायदा मिलता। कहता है कि म्युनिसिपल टैक्स इसलिए दिया जाता है कि आपके सामने स्ट्रीट लाइट है, आपके सामने पार्क है, आपके सामने गटर बना हुआ है, नाली बना हुआ है, इसकी फैसिलिटी ले रहे हो आप, तभी तो दे रहे हैं आपके। और आपका किराएदार रह रहा है, आप फैसिलिटी ले नहीं रहे, आप पेमेंट कर रहे हो, तो मैंने बोला चलो माइनस कर दो। अब आप रह रहे हो, फैसिलिटी भी ले रहे हो, तो आप जो फैसिलिटी ले रहे हो उसी का पेमेंट कर रहे हो, तो किस बात का माइनस? जब आप कोई सामान खरीदते हो और सामान ले लिया आपने और पेमेंट कर दिया तो आपको तो सामान मिल ही गया। तो अगर आप जहां पे रह रहे हो सेल्फ ऑक्यूपाइड, तो वहां पे आप स्ट्रीट लाइट यूज कर रहे हो, आप वहां के पार्क को यूज कर रहे हो, तो बेनिफिट तो ले ही रहे हो। तो इस केस में गवर्नमेंट ने बोला भैया म्युनिसिपल टैक्स हम नहीं देंगे माइनस करने, तो यहाँ जी ए, जी ए बी जो है सीधा निल या जीरो, जो इच्छा है लिखिए, लिख सकते हैं। अब इसमें से क्या माइनस करेंगे सर? 24 ए, वो भी पता है आपको क्या होगा।
जीरो ही होगा। अब इसमें से क्या माइनस करेंगे सर? 24 बी इंटरेस्ट। कुछ बच्चा पूछ रहा था तो उनके तसल्ली के लिए, ये अभी सिखाया नहीं है तो रहने दीजिए अभी। तो इसका आंसर आ गया हमारा नील। तो देखिए केस नंबर वन और केस नंबर टू, सवाल मैंने एक ही रखा लेकिन आंसर क्या हुआ दोनों केस के अंदर डिफरेंट और बदल गया। कोई दिक्कत कोई परेशानी दोनों केस में, जितना पूछा जाए उसमें प्रॉब्लम बताइएगा सिर्फ। फिर हम तीसरे में आ जाएंगे, वेकेंट हो। एक और केस रह गया partly let out and partly vacant वाला, एक और केस रह गया, वो भी डाल दूंगा, मैं यही लिख देता हूं। छह पे तो वो है, एक और डाल दें यहाँ पे, इसी के साइड में डाल देते हैं, partly let out partly vacant. कोई बात नहीं, करवाएंगे, करवाना तो सारा ही केस है मुझे आज। ठीक है सर, इसको नंबर चार देने जा रहे हैं और इसको नंबर पाँच दे दिया, इसको छः, इसको सात। एक और केस है हालांकि वो तो बाद में देख लेंगे। सेकंड में जीएबी कहाँ है? जीएबी यूएबी सब खत्म, सीधा जब सेल्फ ऑक्यूपाइड है स्टार्ट ही एनएवी से करना है आपको, कोई कैलकुलेशन नहीं, वर्किंग नोट। भैया आपको पता चल गया सेल्फ ऑक्यूपाइड है, सीधा एनएवी नील लिखो और स्टार्ट करो, बात खत्म। नोट भी नहीं देना, वो पता है एग्जामिनर को। अभी कमेंट वाले हैंड रेज का जवाब मैं नहीं दूंगा, जितने बच्चे हैं सभी जो भी है चैट में पूछिए। क्लियर? चलिए अब केस नंबर थ्री पे आते हैं, वेकेंट की बात करते हैं। केस नंबर थ्री वेकेंट, इसके लिए नेक्स्ट पेज का इस्तेमाल कर लेता हूं। जैसे ही ये सारे सिचुएशन खत्म, 80% चैप्टर खत्म। House property क्या था हमारा situation? Vacant for full year, ठीक है। Vacant for full year. Sir case number चार, चार नहीं तीन, केस नंबर तीन, ठीक है। चलिए सवाल लिख लेते हैं। Municipal value, fair rent, standard rent, actual rent, म्युनिसिपल वैल्यू एक लाख, दो लाख, डेढ़ लाख, nil, nil, empty, ten percent. Sir ये एक सवाल है जिसका आंसर। अब देखिए वेकेंट का मतलब क्या होता है, आप ध्यान दीजिएगा, वेकेंट का मतलब क्या होता है। वेकेंट का मतलब है कोई किरायादार, कोई भी टेनेंट उसमें नहीं रहा। लेकिन हम लोग वेकेंट के अंदर ना एक फायदा उठा लेते हैं। गवर्नमेंट क्या कहता है, एक फायदा किस तरीके से, मान लेते हैं आपका घर है और जो घर है वो वेकेंट है और एक साथ में आपका जहाँ मेन घर है यहाँ पे आप खुद रहते हो और साथ वाला मकान भी आपका ही है, हाउस, इसको किराए पे देना है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, किराए पे देना चाहते हो, कोई किराएदार आ नहीं रहा तो नहीं दे पाए। आप क्या करते हो भैया, यहाँ पे अभी किराएदार आएगा तब देखेंगे, आप यहाँ पे जाके आराम कर रहे हो, आप यहाँ पे जाके स्टडी कर रहे हो, आप यहाँ पे जाके रात में बोल, मान लो कि बोलते हैं कि चलो रात में साथ वाला घर है जाके सो जाते हैं, तो इसे वेकेंट की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा। वेकेंट का मतलब भैया घर के अंदर ताला बंद होना चाहिए, आप उसमें अपना पर्सनल एक्टिविटी कोई भी नहीं करोगे, और ये प्रूफ करना जिम्मेदारी आपकी है कि आपके घर में ताला बंद था। अगर आप ये प्रूफ करने में नाकामयाब हो जाते हो कि ताला बंद था या नहीं था, तो आपके ऊपर गवर्नमेंट टैक्स लगा देगा। तो वेकेंट का मतलब पूरा खाली, यानी आपका घर क्या होना चाहिए वेकेंट के केस में, वेकेंट के केस में घर आपका लॉक होना चाहिए सर, रूल तो यही कहता है। तो वैकेंसी के केस में अगेन सवाल का आंसर देखिए, हम स्टार्ट करेंगे municipal value. Sir municipal value फिर लिखेंगे फेयर रेंट दैट इज, फिर लिखेंगे स्टैंडर्ड। अब देखो फेयर रेंट वन लिखना मैं छोड़ रहा हूं, तो इन दोनों में से क्या होगा, हायर, और स्टैंडर्ड रेंट कितना है हमारा, आपको सीधा ई आर पे लेके आ रहा हूं मैं, एक्सपेक्टेड रेंट। तो इन दोनों में से मन में कैलकुलेट करोगे हायर और इन दोनों में से लोअर, तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या हो गया? डेढ़ लाख रुपए। एक्सपेक्टेड रेंट क्या हो गया सर? डेढ़ लाख। एक्चुअल रेंट क्या है? एक्चुअल रेंट जीरो। तो ऐसे सिचुएशन में अब आएगा जीएवी। सर जीएवी क्या आएगा? लॉ कहता है इन दोनों में से क्या हो, हायर। लेकिन आपने बोला सर हायर कैसे ले सकते हो, हमारा घर तो ताला बंद था, कोई रह ही नहीं रहा था इसमें तो, और आपने प्रूफ भी कर दिया। तो फिर ऐसे सिचुएशन में क्या ले लोगे आप? लोअर, यानी आपका क्या रहेगा? जीरो रहेगा। पहले यहां देखिए सर, म्युनिसिपल टैक्स जो पेड किया माइनस कर सकते हो, अलाउड, क्योंकि आपने बेनिफिट ही नहीं उठाया वहां का। तो यहां पे आपका म्युनिसिपल टैक्स भी माइनस करना अलाउड है सर, म्युनिसिपल टैक्स भी माइनस करना अलाउड है। तो अगर कोई म्युनिसिपल टैक्स हुआ तो हम माइनस करेंगे, अदरवाइज लेस एमटी, मान लेते हैं कि एमटी टेन परसेंट है, दैट इज टेन थाउजेंड, और यहां पे आ जाएगा दस हजार माइनस का एनएवी। बहुत रेयर केस होता है जब आपका घर पूरे साल खाली पे हो, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि आपका पूरे साल किराएदार ना मिले, लेकिन जब अगर ऐसा सिचुएशन हो जाए तो आपका इस तरीके से कैलकुलेशन किया जाएगा। यहाँ पे म्युनिसिपल टैक्स क्या है, अलाउड है। अ, बच्चों का कहना है सर मैरिज हॉल वगैरह तो साल में कुछ दिन के लिए वेकेंट रहते हैं। वो देखो house property का मैंने कहा एक और अगला केस आएगा ना चौथा, पार्टली वेकेंट और पार्टली आपका लेट आउट, कुछ दिनों तक खाली और कुछ दिनों तक, एक दिन भी इवन दो लेट आउट हो गया। ये बात भी ध्यान रखना, ये वाला केस है पूरा ताला बंद है तब एक दिन भी किराएदार आए और फिर चले गए तो आप ये मत मान लेना ये वेकेंट वाला केस है, ठीक है। चलिए सर अगले केस पे आ जाते हैं, केस नंबर, केस नंबर चार। सर क्या था केस नंबर चार? Partly let out and partly vacant. Sir partly let out और पार्टली वेकेंट। चलिए एग्जाम्पल सर फटाफट से हम केस करेंगे तो एग्जाम्पल इसी को उठा लेते हैं, बस थोड़ा बदलाव करने वाले हैं।
सर क्या चेंज करेंगे? चेंज ये करूँगा, जो एक्चुअल रेंट है वो बदल जाएगा। Actual rent twelve thousand per month, house let out for five year, five year कह रहा हूँ, फाइव मंथ एंड रिमेनिंग वेकेंट। समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस सवाल में एग्जामिनर यहाँ पे थोड़ी सी आपको टफ बना सकता है यहाँ पे सवाल, ठीक है। यानी सवाल है थोड़े सा लेट आउट और थोड़ा सेल्फ ऑक्यूपाइड। इसको मैं दो केसेस में बना के कराऊँगा ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए अच्छे से। सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन मैं इस साइड करता हूँ क्योंकि ज़रूरत यहीं पे करने की है। सर म्युनिसिपल वैल्यू एक lakh, sir fair rent दो lakh, sir standard rent डेढ़ lakh, now easily calculated expected rent डेढ़ लाख। यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है? एक्सपेक्टेड रेंट मैंने डायरेक्टली निकाल लिया कितना, डेढ़ लाख। सबको समझ में आ रहा है? हायर लोअर मन में कैलकुलेट कर सकते हो आप। अब actual rent, receive and receivable, sir यहाँ पे तो होगा, कहता है हमारा घर पाँच महीने तक किराए पे रहा और बाकी के महीने खाली था और बारह हजार रुपये किराया है। सर बारह हजार इंटू में पाँच कितने हो गए, साठ हजार। अब सवाल आता है सर क्या लें, लोअर ले या फिर हायर ले। अब अगेन मैं वेकेंट की बात कर रहा हूं। वेकेंट का मतलब पाँच महीने तो किराए पे था, बाकी के सात महीने। वेकेंट का मतलब क्या है सर, बाकी का रिमेनिंग जो सेवन मंथ है रिमेनिंग सेवन मंथ खाली का मतलब व्हाट, वहाँ पे लॉक लगा होना चाहिए। मैं उसके लिए ये केस कर रहा हूँ। वहाँ पे क्या लगा हुआ है? लॉक, ताला लगा हुआ है, कोई नहीं रह रहा, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, ठीक है। हुआ ये, अब गवर्नमेंट कहेगा कि भैया हम रूल लगाएँगे। क्या रूल लगाएँगे कि कहीं आप झूठ तो नहीं बोल रहे। रूल ये लगाया जाएगा, हम आपके रेंट मान के अजम्पशन लेते हैं कि आप 12 महीने तक अगर आप किराए पे दे रहे थे, 12 महीने तक, तो आपका होता कितना। तो मैं बोलता हूँ उनको, सर अगर मैं 12 महीने तक देता तो होता आपका 1 लाख, लेकिन गवर्नमेंट कहता है तो अब भी मेरा ज्यादा है, अब भी मेरा ही ज्यादा है। तो ऐसे सिचुएशन में जब एक्सपेक्टेड रेंट आपका गवर्नमेंट का रूल के अकॉर्डिंग ज्यादा बन रहा है, तो गवर्नमेंट ऐसे सिचुएशन में, यानी आपका रेंट जो है वो गवर्नमेंट रूल से कम जा रहा है, तो गवर्नमेंट कहता है अब हम आपकी नहीं सुनेंगे, हम इन दोनों में से लेंगे हायर। इन दोनों में से क्या लेंगे हम? हायर। यानी सर यहाँ पे जो जीएवी बनेगा, मैं बोल रहा हूँ इसको दो केस बना के कराऊँगा, जीएवी बनेगा वो बनेगा 1,50,000 माइनस एमटी कर देंगे। अब MT ten percent that is a ten thousand. अब आगे हमारा एक चालीस, थोड़ा फॉर्मेटिंग मेरी बिगड़ जरूर रही है यहाँ पे, लेकिन आपको ध्यान रखना है बस। 140, ये आगे हमारा एन, मैं एनएवी कह लूँ, एनएवी तक ही निकाल के छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें क्वेश्चन में कहा नहीं है कि आगे कहाँ तक करना है। लीजिए, तो मैंने एनएवी निकाल के छोड़ दिया, बाकी तो आपको पता ही ट्वेंटी फोर ए देंगे हम कितने परसेंट, थर्टी परसेंट, उसकी कोई ज़्यादा नहीं। पहला केस समझ में आया। दूसरा केस जब तक नहीं करूँगा और जब तक नहीं समझोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा अच्छे से। सर दूसरा केस का मतलब सपोज करो ये जो रेंट होता ना, ये जो रेंट होता वो रेंट होता बीस हजार रुपए महीने का, बीस हजार रुपए महीने का रेंट होता सर, तब क्या होता सॉल्यूशन, मैं यहाँ कर रहा हूँ इसका सॉल्यूशन। सर तो क्या होता, मैं सीधा उठाऊँगा किससे, कंफ्यूजन होगी, हमारा एक्सपेक्टेड रेंट आपका तब भी वही रहेगा। सर एक्सपेक्टेड रेंट कितना रहने वाला था, एक लाख पचास हजार, और सर एक्सपेक्टेड रेंट के बाद अगर बात करें हम एक्चुअल रेंट, तो एक्चुअल रेंट तो तब भी रहेगा सर, आपने बोला बीस हजार और पाँच महीने के लिए है तो कितना आने वाला है, एक लाख। अब मुद्दे की बात है सर, हायर लें लोअर। अब गवर्नमेंट बोलेगा भैया मेरे हिसाब से बनता है पूरे साल का डेढ़ लाख। अब हम चेक करेंगे कि तुम्हारा रेंट पूरे साल का कितना बन रहा है। अब इसका रेंट पूरे साल का बन रहा है कितना, दो लाख चालीस हजार, यानी हमारे रूल से तो तुम ज्यादा ठीक ठाक ले रहे हो। तो ऐसे सिचुएशन में अब आप झूठ नहीं बोल रहे तो इसका मतलब लोअर ले लेंगे और यहाँ पे जीएबी निकल के आएगा आपका सर एक लाख। और मैंने अगेन कहा यहाँ पे आपका घर खाली है, ये आपको प्रूफ करना है। रूल नंबर फोर लग जाता है यहाँ पे कि आप बिल्कुल सच बोल रहे हो। और असेसिंग देखो यहाँ पे एक होता है अनरियलाइज रेंट, उस पे भी रूल नंबर फोर लगता है। यहाँ पे आपने सारी बातें समझा दी और income tax ऑफिसर को लगता है कि भैया ये जेन्युइन है तो तो वो लोअर लेके चलो ठीक है। अगर उसको लगता है कि आप गलत बोल रहे हो अब भी, तो वो हायर लेके ही यहाँ पे टैक्स निकालेगा। लेकिन ऐसे सिचुएशन में जब भी सवाल देखे गए हैं आपके एग्जाम के अंदर, चाहे आपकी किताब में, तो वहाँ पे उस सिचुएशन को ऐसे कंपेयर किया जाता है। जब पार्टली वेकेंट होगा तो कैसे कंपेयर करोगे, आपका एक पार्ट आ गया, उसके बाद आपको देखना है सर टोटल कितना बन रहा है, उसके हिसाब से हायर या फिर लोअर ले लोगे। यहाँ पे क्या ले लिया मैंने, लोअर, और माइनस कर दीजिए आप क्या, म्युनिसिपल टैक्स। और म्युनिसिपल टैक्स कितना माइनस करना है सर, दस परसेंट, that is ten thousand, और आपका एनएवी आ जाएगा नाइन्टी थाउजेंड। मैं थोड़ा ऊपर करके दिखा देता हूँ इसको, नाइन्टी थाउजेंड आ गया और ये आ गया एनएवी। ध्यान दीजिएगा, काफी गलती करते हैं, ऐसे एग्जाम्पल मैं दिखा भी दूँगा और कर भी लेंगे, पहले आप समझिए। यानी सर हमारा रेंट सरकार के रेंट से कम बन रहा होगा तो तो हायर वाला कॉन्सेप्ट आ जाएगा वैकेंसी में। हमारा रेंट सरकार के रेंट से ज्यादा बन रहा होगा तो कौन से वाला आ जाएगा, लोअर वाला आ जाएगा। वो हमें एक अजम्पशन लेके कैलकुलेशन करना होगा। बताइए यहाँ तक कोई डाउट क्लियर है? तो सर कितने पॉइंट कर लिए हमने? हमने अगर देखा जाए यही तो था, हमारा चार पॉइंट हो चुका है। पांचवा है पार्टली लेट आउट और partly self occupied on the basis of time. चलिए on the basis of time वाला करते हैं। सिचुएशन नंबर यानी केस नंबर कौन सा, पाँच ही है ना, चार था ना यहाँ पे, पाँच। हाँ, when house property partly let out and partly self occupied on the basis of time, on the basis of time. चलिए सर एग्जांपल ले लेते हैं। टाइम का मतलब क्या है देख लेते हैं। फेयर रेंट एक लाख, म्युनिसिपल वैल्यू दो लाख, स्टैंडर्ड रेंट एक लाख तीस हजार, एक्चुअल रेंट बीस हजार पर मंथ, एक्चुअल रेंट बीस हजार पर मंथ, म्युनिसिपल टैक्स पच्चीस हजार, out of which, out of which ten thousand paid, सिर्फ हमने दस हजार पेड किया है। Line property let out for eight month, eight month and remaining, remaining self occupied, sir remaining self occupied. ये हमारा पूरा सवाल, इसको भी दो केसेस बना के करेंगे। मैं अभी थोड़ी मेहनत जरूर कर रहा हूं, लेकिन जब सारा खत्म हो जाएगा तो एक बार में ही समझो चैप्टर का सारा पार्ट खत्म, क्योंकि यहीं पे जो पार्ट है उसके बाद तो हायर लोअर कैलकुलेशन का पार्ट रह जाता है, हम सीधा क्वेश्चन पे आएंगे, इतने प्रोविजन है नहीं इसमें। चलिए सर आंसर, आंसर की बात कर रहे हैं, इसको भी दो पार्ट में कर लेंगे। पहली बात, अब यहां पे देखो कहता है कि मैं सेल्फ ऑक्यूपाइड रहूंगा, मैं खुद रहूंगा और मैं रेंट पे भी दूंगा, दोनों बातें कह रहा है वो। तो रेंट की बात करें तो रेंट पे कितना टाइम है सर? रेंट पे मैंने कह दिया कि let out for आठ महीने, और खुद कितने महीने रहेगा? तो देखा जाए आपका यहाँ पे तो कुछ टाइम हम रह रहे हैं, कुछ टाइम वो रह रहा है। ऐसे सिचुएशन में जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो कुछ भी रेशो में डिवाइड नहीं होगा। यानी कहीं सोचो कि चार महीने का अलग निकाल लेते हैं और आठ महीने का अलग निकाल लेते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। ऐसे सिचुएशन में हमारा कैलकुलेशन होगा नॉर्मल मैनर। तो note, calculation as normal manner. Sir calculation as normal manner, nothing could be change, कुछ भी चेंज नहीं हो सकता यहाँ पे। सर क्या चीज है यहाँ पे सर? सर सबसे पहले हम लेंगे क्या, मैं म्युनिसिपल वैल्यू सर दो लाख, दो लाख है ना, फेयर रेंट एक लाख, हायर ले लेंगे स्टैंडर्ड रेंट एक तीस, तो सर एक्सपेक्टेड रेंट कौन बताएगा? एक तीस आ गया सर एक्सपेक्टेड रेंट। अब एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट कितना है सर? बीस हजार इंटू में कितने महीने, आठ महीने रह रहा है ना, तो आठ से लिखेंगे एक साठ। अब बताइए क्या होना चाहिए, रूल गवर्नमेंट क्या कहने वाला है? गवर्नमेंट कहता है मेरा रूल कहता है एक लाख तीस हजार, लेकिन आप बोल रहे हो एक लाख साठ हजार, तो हम आपकी बात को मानेंगे और यहां पे आपको एक साठ जीएवी ले लेंगे, माइनस कर देंगे सर एमटी, और एमटी कितना है सर? एमटी है हमारा यहाँ पे पच्चीस हजार, जिसमें से दस हजार पेड है, तो बताओ कितना माइनस करें? जितना पेमेंट है सिर्फ वही माइनस करेंगे, दैट इज सर टेन थाउजेंड। ये आ गया एक लाख पचास हजार एनएवी। पहला केस देखिए, यानी कुछ भी तीन महीने, आठ महीने और चार महीने में कोई काम नहीं है, सारा नॉर्मल मैनर से होगा। आठ महीने चार महीने का कोई सवाल ही नहीं है और कोई काम भी नहीं है, सब नॉर्मल मैनर। सवाल में थोड़ा एडिंग करूंगा मैं, पहले यहां तक किसी को दिक्कत, सवाल में एडिंग करूंगा। सपोज करो ये होता चार महीने और हम रहते आठ महीने, ऐसा हो सकता था ना, तो अब इसी के साथ कर लेते हैं, ठीक है, ज्यादा हम मैंने यहीं पे कर दिया कि इसका कलर चेंज कर देना।
ओहो, तो सर दूसरा केस के लिए मैंने इस साइड लेके चल रहा हूं मैं, तो मैं सीधा आ जाता हूं ई आर पे। ये तो दो लाख ही रहेगा, एक लाख रहेगा, वन थर्टी रहेगा, ई आर वन थर्टी रहेगा। सर अब रेंट कितना आ जाएगा अगर चार महीने देता है तो? अस्सी, कितने आ गए? एटी थाउजेंड। अब रूल के अकॉर्डिंग देखो तो आप, मैंने कहा था वैकेंसी का केस होगा तब आपको अलाउड लोअर किया जाएगा, लेकिन यहाँ तो आप रह रहे हो, तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट कहता है कि आप रह रहे हो, हमें पता नहीं आप कितने दिन रह रहे हो, तो यहाँ पे हायर लिया जाएगा और जीएवी माना जाएगा आपका। सर कई जगह पे गवर्नमेंट का ये ऐसा रूल है ना जिसको बोलते हैं कि सही भी नहीं है, लेकिन ये सिर्फ ऐसा रूल इसलिए बनाया गया है ताकि लोग उसका फायदा उठा ना पाए, सिंपल सी बात है, बस इसलिए। तो सवाल में जैसे सिचुएशन दिखे तो आपको सिंपली वैसे फॉलो करना है। तो सर ये था हमारा केस नंबर फाइव। अब चलते हैं हम case number six. Case number six में क्या है? टाइम बेसिस पे, एरिया बेसिस पे। केस नंबर कौन सा है? सिक्स, फाइव, हाँ सिक्स है ना। When house property let out and partly on the basis, on the basis area, on the basis area. Sir जब ऐसा सिचुएशन हो ना तो ईच आइटम या ईच इंफॉर्मेशन distributed in the area ratio. Time वाले में डिस्ट्रीब्यूशन अलाउड नहीं था, लेकिन एरिया वाले में लॉ ने कहा कि हर चीज को आप डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे एरिया के रेशो में। सवाल देख लेते हैं, कहता है, और ये वाला सवाल ना ज्यादा से ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। एमवी बारह लाख, एफआर पंद्रह लाख, एसआर सोलह लाख, एक्चुअल रेंट एक लाख बीस हजार पर मंथ, ठीक है, म्युनिसिपल टैक्स ट्वेंटी परसेंट। आगे जो मैं लाइन कह रहा हूं वो ध्यान से देखना। House property, house property sixty percent area let out and forty percent area self occupied. यानी आपको एरिया बता दिया, साठ परसेंट भैया मैंने किराए पे दे दिया, चालीस परसेंट पे हम खुद रह रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आंसर कैसे निकलेगा, ईच आइटम डिवाइड हो जाएगा उसके एरिया के बेसिस पे। तो चलिए सर, अब इसके अंदर दो यूनिट हो गए, यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर टू कह सकते हो। तो ऐसे सिचुएशन में कैसे आंसर आएगा फटाफट देख लीजिए। सर मैं यहाँ फॉर्मेट वॉर्मेट नहीं लिख रहा क्योंकि एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं मैं। चलिए, म्युनिसिपल वैल्यू बारह लाख, फेयर रेंट और standard rent. Fair rent sir पंद्रह लाख, स्टैंडर्ड रेंट सोलह लाख। अब एक चीज, एक मिनट, हमें इसको एरिया में बांटना था ना, अब आप कुछ भी ले लीजिए, यहाँ मैंने ले लिया फोर्टी परसेंट और यहाँ ले लिया मैंने, ये आ गया लेट आउट वाला एरिया, ये आ गया सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला एरिया, ठीक है। तो म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, बारह लाख है। सर बारह लाख को सिक्सटी और फोर्टी में बांटोगे, फटाफट बांट के बताइए बारह लाख को सिक्सटी और फोर्टी में कितना होता है। तो बारह फोर्टी में कितना आएँगे, चार अस्सी और सात बीस। एफ आर को भी ऐसे ही बांटोगे, एफ आर को बांटोगे, एफ आर कितना है पंद्रह लाख, तो छह लाख और नौ लाख। सर रेशो में बांटा जा रहा है। एस आर को भी बांटोगे, एस आर सोलह लाख है तो छह चालीस और नौ लाख साठ हजार। सर इसके बाद एक्सपेक्टेड रेंट आएगा, एक्सपेक्टेड रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता, एक्सपेक्टेड रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता। यहां पे एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा, सब में से हायर और फिर lower, that is actual rent आएगा। सर एक्चुअल रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता, एक्चुअल रेंट यहां पे आएगा। देखो एक्सपेक्टेड रेंट आप यहां निकाल लो, फर्क नहीं पड़ता, मैं बताना चाहूंगा अभी। यहां पे क्या है सर, कहता है कि सर हमने किराए पे दे दिया कितने रुपए, एक लाख बीस हजार रुपए के महीने पे, तो मैं दूसरे का निकाल रहा हूं एक लाख बीस हजार गुणा में बारह, तो चौदह लाख चालीस हजार। अब आ जाएगा हमारा सीधा जीएवी। सर जीएवी इसका जीरो रहेगा और इसका आ जाएगा एक लाख, यानी सर हमने इसका रेशो तो बांट लिया है, अगर हम इसका रेशो ना भी बांटे तो क्या हम डायरेक्ट जीएवी या एनएवी जीरो लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हो। इसमें लग जाएगा सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला कॉन्सेप्ट, इसमें लग जाएगा लेट आउट वाला कॉन्सेप्ट, यानी दो कॉन्सेप्ट इसके अंदर मर्ज हो गए, ठीक है। तो चलिए सर लेस म्युनिसिपल टैक्स, अब जवाब दीजिए, म्युनिसिपल टैक्स कहता है बीस परसेंट है, तो क्या यहां म्युनिसिपल टैक्स माइनस होगा? क्या इसमें म्युनिसिपल टैक्स माइनस होगा? बिल्कुल होगा। बीस परसेंट कितना होगा, बहत्तर, यानी एक लाख चौवालीस हजार, यही होगा क्या? सात एक सौ चालीस और दो चार, ठीक है। अब ये आ जाएगा एनएवी, ये तो जीरो आ गया एनएवी, माइनस कर दीजिए इसमें से, क्या आता है चौदह लाख चालीस हजार है, ये एक जीरो कम लिखा है, चौदह लाख चालीस हजार माइनस एक लाख चौवालीस हजार, कितने आ रहे हैं बारह लाख छियानवे। सर ये केस नंबर सिक्स भी हमारा होता है यहाँ पे खत्म। देखिए कोई डाउट, अगले केस पे चले, देखिए फटाफट। सर केस फाइव में एमटी लेस क्यों नहीं हुआ, ऑनर सर्विस एंजॉय करेगा। केस नंबर फाइव में एमटी लेस क्यों नहीं हुआ? करा तो है, नॉर्मल मैनर होगा, ऑनर तो कर रहा है लेकिन यहाँ नॉर्मल मैनर से एमटी अलाउड है यहाँ पे। अगला case, last case sir, last case क्या है? <clears throat> यहां तक पहले डाउट देख लो आप एक बार। केस नंबर सिक्स में दो चालीस नहीं होगा ट्वेंटी परसेंट। अब देखो बच्चों का डाउट आ रहा है सर केस नंबर सिक्स में तो ट्वेंटी परसेंट होगा ना? बिल्कुल डेफिनेटली दो चालीस होगा twenty percent, but each and everything two part में डिवाइड होगा, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, बाकी का पार्ट ये हो जाएगा। तो सर आप दो चालीस को भी तो दो पार्ट में तोड़ दोगे, किसमें? सिक्सटी परसेंट में, और तो सिक्सटी परसेंट वाला इधर चला गया, फोर्टी परसेंट ये चला गया। एक बार सारा केस रिवाइज करा दे फटाफट, इन सभी को आराम से एकदम नोट करना है आपने।